आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं 11th class Hindi की poem Ghar ki yaad के NCERT questions plus extra questions. Ghar ki yaad के जो लेखक हैं उनका नाम है भवानी प्रसाद मिश्र। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, पानी के रात भर गिरने और प्राण मन घिरने से परस्पर क्या संबंध है? तो इसका आंसर देखते हैं। पानी के रात भर गिरने और प्राण मन गिरने में परस्पर संबंध कवि की बीती स्मृति और उससे होने वाली पीड़ा से है। यानी कि कवि को पुरानी बातें याद कर करके क्या है, कष्ट हो रहा है, पीड़ा हो रही है। पानी के लगातार बरसने के कारण कवि को अपने घर परिवार के सदस्यों की याद आ गई। कवि को परिवार के सदस्यों के साथ बिताए गए खुशी के उन पलों की याद आ गई जो उसने कभी उनके साथ रहकर बिताए थे। इस कारण उसके प्राण व मन घर की याद में व्याकुल हो जाते हैं। इस तरह पानी के रात भर गिरने और प्राण मन गिरने की बात कवि की स्मृति के संदर्भ में की गई है। यानी कि इस आंसर में बताया गया है कवि को जो क्या है पुरानी यादें करके उसे क्या है पीड़ा होने लगती है, फिर पानी क्या है लगातार बरसने के कारण उसके घर के सदस्यों की याद आने लगती है और कवि क्या है अपने परिवार के सदस्यों के साथ जो बिताए हुए पल है उनको भी याद करता है। इसीलिए क्या है उसके जो प्राण और मन है वो घर की याद से क्या है चिंतित हो जाते हैं। और इस तरह से पानी के रात भर गिरने और प्राण मन गिरने की बात ने कवि की जो घर की यादें हैं उनके बारे में कहा गया है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, मायके आई बहन के लिए कवि ने घर को परिताप का घर क्यों कहा है? यानी कि जो मायके आई बहन है उसके लिए कवि ने उस घर को दुखों का घर क्यों कहा है वो हमें बताना है। तो इसका आंसर देखते हैं। बहन जब घर आती है तो यह सोचकर बड़ी खुश रहती है कि वह घर जाकर अपने परिवार के सदस्यों से मिलेगी। घर पहुंचने के बाद जब उसे पता चलता है कि उसका एक भाई जेल में है तो उस पर क्या बीती होगी। इसी कारण कवि ने घर को परिताप का घर कहा है। यानी कि जब भी एक बहन मायके आती है तो वो ये सोचकर बड़ा खुश होती है कि वो अपने परिवार के सदस्यों से मिलेगी, लेकिन जब कवि की बहन है उसको घर पहुंचने के बाद ये पता चला कि उसका एक भाई आंदोलन के कारण क्या है जेल के अंदर बंद है, तो इसीलिए क्या है वो घर उसके लिए दुखों का घर बन जाता है, क्योंकि वो तो क्या है सबसे मिलने के लिए अपने मायके आई है लेकिन उसका एक भाई तो जेल में बंद है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, पिता के व्यक्तित्व को किन विशेषताओं को उकेरा गया है? यानी कि जो कवि के पिता है उनके बारे में क्या-क्या विशेषताएं बताई गई है वो हमें बताना है। तो इसका आंसर देखते हैं। इस कविता में कवि ने अपने पिता के अनेकों विशेषताओं को उकेरा है, यानी कि बहुत सारी विशेषताओं के बारे में बताया है। कवि के पिता नित्य व्यायाम करते हैं, आज भी वे 260 दंड नित्य पेलते हैं। वे बड़ी उम्र में भी दौड़ सकते हैं और खिलखिलाकर हंसते हैं। उनकी वाणी में बादलों जैसी गर्जन और काम में तूफान जैसी तेजी है। उनके सामने शेर या मौत भी आ जाए तो वे घबराएंगे नहीं।
यानी कि जो कवि के पिता है वो हर रोज क्या है, योगा करते हैं और हर रोज वो क्या है 260 सिट स्टैंड करते हैं, यानी कि दंड बैठक करते हैं। और इस उम्र के अंदर भी वो क्या है, बहुत तेज दौड़ सकते हैं और वो खिलखिलाकर भी हंसते हैं। उनके जो वाणी होती है, उनके जो शब्द हैं, उनमें ऐसी गर्जन होती है, मतलब एकदम ज़ोर से नहीं बोलते कई लोग, ऐसी गर्जन होती है उनके शब्दों के अंदर। और उनका जो काम है वो बहुत ही जल्दी कर लेते हैं वो, और उनके सामने शेर या मौत भी आ जाए तो भी वो नहीं घबराएंगे, यानी कि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रोंग है जो कवि के पिता है। कवि के पिता बड़े उदार हृदय, सरल, भोले, सहृदय और देशभक्त हैं। परिवार से विशेष स्नेह रखते हैं। उन्हीं की प्रेरणा से कवि स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़े। इस प्रकार कवि के पिता को बुढ़ापा छू नहीं पाया है। यानी कि कवि के पिता क्या है, बहुत ही भोले, सरल, सिंपल है एकदम, और वो क्या है, दूसरों के दुख को समझते भी हैं और एक देशभक्त भी हैं और परिवार से भी बहुत ज़्यादा वो प्यार करते हैं। और तो और जो कवि के पिता के कारण ही कवि क्या है, जो स्वतंत्रता आंदोलन में जुड़े हुए हैं।
तो इस
इस तरह से क्या है, कवि के पिता को बुढ़ापा छू भी नहीं पाया है। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित पंक्तियों में से बस शब्द के प्रयोग की विशेषता बताइए। मैं मजे में हूँ सही है, पर घर नहीं हूँ बस यही है, किंतु यह बस बड़ा बस है, इसी बस से सब विरस है। यानी कि इन पंक्तियों के अंदर जो बस शब्द का बार बार प्रयोग हो रहा है उसका अर्थ हमें बताना है। तो इसका आंसर देखते हैं। कवि ने बस शब्द का प्रयोग भिन्न स्थितियों और भावों को व्यक्त करने के लिए किया है। पहले बस शब्द के प्रयोग का अर्थ है कि कवि केवल घर में नहीं है। दूसरे बस शब्द का प्रयोग का अर्थ है कि वह घर से दूर रहने के लिए विवश है। तीसरे बस शब्द के प्रयोग का अर्थ है उसके घर वालों से न मिल पाने की विवशता से वह व्यथित और दुखी है। यानी कि यहाँ पर जो बस शब्द का प्रयोग है वो अलग-अलग सिचुएशंस के लिए किया गया है। यानी कि जो पहले बस शब्द का प्रयोग है उसका मतलब है कि उसे सिर्फ क्या है, घर की याद आ रही है। और दूसरे बस का अर्थ है कि वे घर वालों से दूर रहने के लिए मजबूर है। और तीसरे बस का अर्थ है कि वो घर वालों से मिल पाने के लिए बहुत ही ज़्यादा लाचार है और दुखी भी है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, पानी गिरने का क्या अर्थ है, इसका परिणाम लिखिए। यानी कि पानी जो रात भर गिरता रहा उसका क्या मतलब है और इसका क्या रिजल्ट निकला वो हमें बताना है। तो इसका आंसर देखते हैं। पानी गिरने के दो अर्थ हैं, एक तो सावन की झड़ी लगी है और लगातार वर्षा हो रही है। दूसरा यह है कि कवि के नेत्रों से अश्रुधारा बह रही है। इसका परिणाम यह हुआ कि कवि के प्राण और मन घर की याद में घिरे गए हैं। उसकी सजल आंखों में उसका घर तैरने लगा है। यानी कि इसके पानी गिरने के दो मतलब है। पहला है कि जो सावन है इसीलिए क्या है, लगातार जो बारिश है वो हो रही है। दूसरा है कि कवि की आंखों से अश्रुधारा बहने लगती है, यानी कि कवि भी क्या है, रोने लगता है और इसका रिजल्ट ये निकलता है कि उसको क्या है, उसके घर की याद आ रही होती है और उसकी सजल आंखों में क्या है, उसका घर तैरने लगा है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कवि के साहसी पिता आज कच्चे क्यों हो गए हैं? यानी कि हमने पहले पढ़ा था कि जो कवि के पिता है वो कितने साहसी हैं, तो वो आज कच्चे क्यों हो गए हैं वो हमें बताना है। तो इसका आंसर देखते हैं। कवि के पिता जो साहसी की जीती जागती मिसाल है, आज अपने प्रिय पुत्र को याद करते हुए कच्चे हो गए हैं। वे सोच रहे हैं कि उनका बेटा जेल में कितनी यातनाएं सह रहा होगा। उनका दुखी हृदय इस बोझ को नहीं संभाल पाता है और उनकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं। यानी कि जो कवि के पिता हैं वो क्या है, साहस की जीती जागती मिसाल है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा वो स्ट्रोंग है। आज जो उनका बेटा है वो उनकी याद में क्या है, कच्चे हो गए हैं, यानी कि वीक हो गए हैं। वे सोच रहे हैं कि उनका बेटा जेल में कितना दुख सह रहा होगा और उनका जो दुखी हृदय है उससे संभाल नहीं पाते और उनकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, कवि बादलों से कौन सा संदेश छिपाने को कह रहा है? यानी कि कवि बादलों से ऐसी कौन सी बात कह रहा है कि वो उसके घर वालों को नहीं बतानी, वो हमें बताना है। तो इसका आंसर देखते हैं। कवि यह नहीं चाहता कि जेल के कष्टों के विषय में उसके परिजनों को पता लगे, अतः वह बादलों से कहता है कि घर से दूर रहकर वह बड़ी दुखी है, यह बात घर तक मत पहुंचाना, उन्हें मत बताना कि मैं अस्त हूँ और स्वयं नहीं जानता कि मैं कौन हूँ। हे सावन, मेरे परिजनों के समक्ष मेरा कोई दुख मत बताना। यानी कि इस आंसर के अंदर इतना ही बता रहा है कि कवि अपने घर वालों को ये नहीं बताना चाहता कि वो जेल के अंदर कितने दुखों में है और ये भी नहीं जानता कि वो खुद कौन है। तो ये सब क्या है, उसके घर वालों को नहीं बताना, क्योंकि अगर ये सब उसके घर वालों को बता देंगे तो वो भी बहुत ज़्यादा दुखी होंगे। So that's it for the today's video guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।